नमस्कार, मेरा नाम जैश कुमार शर्मा हैं और मैं आनंद इंजरिंग कॉलेज आगरा में असिस्टेंट प्रोफेसर के पत्ता कारे रहत हूँ आज के सतर में जो चर्चा का विशा है वो है website component development यानि की website के different components कौन-कौन से होते हैं और उनकी मदस्से हम website को किस तरह से अच्छा या effective बना सकते हैं तो आज के सतर में हम लोग सीखेंगे कि modern web programming या modern web pages को develop करने के लिए कौन-कौन सी best practices industry में use की जाती हैं कौन-कौन से website layouts होते हैं जिनकी मदस्से हम अपने web page और websites को effective बना सकते हैं different type के navigation और menus bar कौन-कौन से होते हैं जो हम website के अंदर डाल सकते हैं और इसके अलावा हम लोग आखरी में देखेंगे कि किस तरह से हम content management system की मदस्से अपनी website को fast तरीके से बना सकते हैं या बिना programming knowledge के भी बना सकते हैं तो हम लोग आते हैं पहले topic के उपर जो है best practices for developing modern web pages modern web pages को develop करने के लिए क्या best practices companies इस्तेमाल करती हैं अगर हम modern websites की बात करें तो basically modern website एक relative phrase है relative phrase का मतलब होता है कि time to time modern की definition बदल जाती है माल लीजे कि अगर आपने कोई site 2010 में बनाई थी तो आज आप 2018 में उसको modern नहीं कह सकते उसका कारण है कि बहुत सारी नई चीज़ें जो 2010 से 2018 के बीच में आई हैं वो सारी चीज़ें उस website के अंदर नहीं होगी 2010 में वो site modern हो सकती थी लेगिन 2018 में वो site modern बिलकुल नहीं होगी तो उसको हमें दुबारा से develop करना पड़ेगा नए तरीकों से नए टूल से नए technologies के साथ तब ही हम उसको modern website केह पाएंगे अब हम लोग आते हैं कौन कौन सी ऐसी best practices हैं जो हमें किसी website को develop करते समय ध्यान में रखनी चाहिए तो यहाँ पर पहला point आता है strong but limited color palette जो हम color scheme choose करते हैं जो हम color scheme select करते हैं अपनी website के लिए वो color scheme हमें बहुत ही carefully select करनी चाहिए कई बार बहुत सारे programmer बहुत सारी color scheme use करते हैं वैब page इसको बिलकुल रंग रंगा बना देते हैं लेकिन उससे पूरे वैब page या website का लोग खराब हो जाता है अगर आप अच्छी company की website देखेंगे तो आप देखेंगे कि वो companies बहुत ज्यादा color use नहीं करेंगी दो या ज्यादा से ज्यादा तीन color का इस्तिमाल होता है design करने में elements को या webpage को design करने में इससे ज्यादा color का इस्तिमाल नहीं होता है तो ध्यान रखें कि जब भी आप कोई webpage बना रहे है आपको बहुत ज्यादा color का इस्तिमाल नहीं करना है रंगों का इस्तिमाल नहीं करना है दो या तीन अच्छे color आपको select करने है और उसी में आपको अपनी पूरी webpage या website को develop करना है यहाँ पर मैंने कुछ उधारन लिये हुए है यह पहली website का जो चितर आपको दिखाई दे रहा है यह apple.com का है इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इन्होंने सिर्फ दो color में पूरी website बनाई हुई है इसी तरह से यह microsoft.com की site का snapshot मैंने लिया हुआ है जिसमें आप देख सकते हैं कि कहीं भी बहुत ज़्यादा रंगों का इस्तिमाल नहीं हो रहा है तो सबसे पहला best practice अगर हम web page development की बात करें तो हमें अपने color selection में बहुती ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा color नहीं लेने हैं सिर्फ 2 या 3 color में ही पूरी website को design करना है इसके बाद आता है proper use of white और empty space कुछ websites पे आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा content होते हैं और वो एक ही page पे सारे content हमें दिखाई देते हैं उसमें क्या परेशानी होती है कि उसमें अगर मुझे कोई content ढूणना है तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है ढूणना दूसरे जो उसके अंदर contents है वो सब इतने पास-पास होते हैं कि website का लोग खराब हो जाता है तो हम लोग website के साथ white space या empty space यूज़ करते हैं अगर हम white space का इस्तिमाल ज्यादा कर देंगे तो वो look and feel को website के खराब कर देगा white space हमें clean design प्रवाइड करता है जो कि digestible है और organized दिखाई देती है जिसकी help से site इसके अलावा वो readers को help करता है जिससे कि वो अपने web pages को easily navigate कर सके तो दूसरा fundamental आप ध्यान रखिए website designing में कि आपको कभी भी अपने web page को बहुत crowded नहीं बनाना है यानि एक जेगे पे सारे content नहीं डालने है उसमें आपको white या empty space का use करना है अब इसमें एक सवाल यह आता है कि अगर हमें space छोड़ना ही है तो क्या हर बार हमें white space ही छोड़ना होगा ऐसा कोई जरूरी नहीं है जो color scheme आपने use की है उस color scheme के हिसाब से आप empty space छोड़ सकते हैं इसके बार तीसरा best practice जो आता है वो है relevant call of action relevant call of action means कि आपकी website के अंदर कुछ ऐसे button होने चाहिए जिससे की website का user आपकी website से properly interact कर सके जैसे की contact us अगर आप अपनी website या webpage के अंदर contact us नहीं डाल रहे हैं तो कोई भी आपसे संपर्थ नहीं कर सकता इसी तरह से like और share अगर आप देखेंगे तो आज कल हर website का link होता है social media के साथ यानि अगर आप उसकी post को like करना चाहते हैं तो facebook या twitter के माध्यम से आप उसको like कर सकते हैं और share कर सकते हैं उसके लिए आपको facebook या twitter पे जाने की जरूद नहीं है आप directly उसको integrate कर लेते हैं website के साथ इसके बाद video integration आप देखते हैं कि बहुत सारी site के अंदर youtube के साथ connectivity रहती है यानि कि आपको अपनी website पर जाके video upload करने की जरूद नहीं है आप उसका integration youtube के साथ कर सकते हैं जो आपकी webpage या website की effectiveness को और बढ़ाता है इस चितर के अंदर आप देखेंगे कि मैंने कई call of action या लिखे हुए है call to action लिखे हुए हैं जो किसी भी website के लिए modern website के लिए आज के समय में बहुत जरूरी है जो आपको provide करने होते हैं अपने webpage इसके साथ इसके बाद चौथा point आता है clean coding बिना programming के हम लोग इस तरह के webpage या website के बारे में सोच भी नहीं सकते तो एक अच्छी website या web page के पीछे एक programmer के बहुत effort होता है बहुत मेहनत होती है तो वहाँ पर उसको थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है कि जो वो code लिख रहे है वो code उनका clean होना चाहिए clean का मतलब है कि वो अच्छे तरीके से लिखा हो जिससे की दूसरा आदमी उसे पढ़ सके कोई नया programmer उसे पढ़ सके और बाद में website को properly maintain भी कर सके अगला point आता है design for the user first कई बार companies user की choice को ध्यान में ना रखते हुए अपने हिसाब से web page डिजाइन कर देती है तो ध्यान रखे कि आपका primary target जो है वो user है जो उस website या webpage को view कर रहा है तो हमेशा जब भी आप look and feel की बात करते हैं तो आपको user को ध्यान में रखते हुए look and feel decide करना है webpage का ना कि आपकी अपनी choice के हिसाब से इसके बाद अगला point जो आज के समय में बहुत महत्पून है SEO boosting elements SEO क्या होता है SEO होता है search engine optimization आप अक्सर google पर कुछ search करते हैं तो जो पहला दूसरा या तीसरा result आ रहा है वो कैसे आ रहा है उसके लिए कही ना कहीं search engine optimization जिम्मदार है आप भी अपनी site में search engine optimization के माध्यम से अपने web page या website की ranking बढ़ा सकते हैं तो उसके लिए बहुत महत्पून है कि SEO boosting element का इस्तिमाल हम अपनी website में करें बहुत सारे ऐसे element होते हैं जो search engine optimization में हमें मदद करते हैं जैसे कि meta tag, title tag, heading tag modern web page development की अगली best practice है speed optimization speed optimization का मतलब होता है कि जो website के user है जो आपकी website को view कर रहे है उनके system पे आपका webpage तेजी से खुलना चाहिए यानि बहुती कम time लेना चाहिए खुलने में generally user कुछ समय के लिए wait करता है कुछ seconds wait करता है और अगर आपकी site नहीं खुल रही है तो फिर वो आपकी site बंद कर देता फिर उस पे कभी भी return नहीं आता है तो यह बात ध्यान रखिए कि जब भी आप अपनी website design कर रहे है या webpage design कर रहे है वहाँ पे speed optimization का ध्यान रखिए speed को optimize करने के लिए कही ना कहीं बहुत हद तक photograph या images जिम्मेदार होते हैं तो ध्यान रखिए कि जब भी आप image यूज कर रहे हैं अपनी website के अंदर compressed image format आपको यूज करने हैं compressed image format कौन से होते हैं jpg और png जो बहुत ज़्यादा website के अंदर use किया जाते हैं उसका कारण यह है कि यह बहुत ही कम space के अंदर image को save करते हैं तो जिससे आपकी website की effectiveness भढ़ जाती है और आपकी speed optimize हो सकती है laptop पर देखना चाता है desktop पर देखना चाता है mobile भी अलग-अलग प्रकार के हैं अलग-अलग resolution अलग-अलग size के हैं ऐसे में अगर आपकी website उन सारे size और resolution को support नहीं करेगी तो आपकी website एक अच्छी website नहीं है और इस चीज को हम कहते हैं responsiveness यानि की screen size के हिसाब से device के हिसाब से वो अपने आपको automatically adjust कर ले जैसे ही मैं website खोलता हूँ और अगर वो responsive website है तो मेरे mobile resolution या size के according वो website अपने आप adjust हो जाती है और मुझे एक अच्छे तरीके से दिखाई देती है अगर वो site responsive नहीं है तो उसका look and feel खराब हो जाता है और वो एक बहुत ही खराब programming practice हो जाती है modern webpage development के साब से तो ध्यान लखिए कि जब भी आप website design कर रहे हैं हमेशा आपकी website responsive होनी चाहिए अब हम लोग आते हैं अलग-अलग प्रकार के layout पे जो किसी website में होते हैं आपने देखा होगा कि जो website बनती हैं या webpage बनते हैं वो अलग-अलग प्रकार के layouts में बनते हैं अलग-अलग प्रकार के layout का मतलब है कि उनका content placement अलग-अलग तरीके से होता है तो एक general layout जो मैंने चित्र में दिखाया हुआ है उसको अगर आप देखेंगे तो ये एक website के typical layout की बात करता है इस layout के अंदर कौन-कौन सी चीजें हमने डाली हुई है सबसे पहले डाला हुआ है header यानि कि हमारी website के अंदर एक header होना चाहिए उसके बाद navigation menu header के नीचे navigation menu होना चाहिए उसके बाद हमारे पास जो content part है हमने तीन section में divide किया है तीन column में divide किया है जरूरी नहीं है कि content part को हम तीन column में ही रखे कई जगे इसको single column two column में भी रखा जाता है content के बाद हमारे पास होता है footer जो कि website के सबसे आखरी में होता है तो जो हमने component identify किये website layout के अंदर वह हुए header navigation menu इसके अलावा contents content के साथ आप side navigation bar भी दे सकते हैं जैसे कि इस चितर में हमने देखा था कि हमारे पास तीन column थे content के लिए बीच में हमने main content रखे हुए थे और side में हमने सिर्फ content लिखा हुआ था side contents की जगे हम लोग यहाँ पर navigation bar भी ले सकते हैं इस चितर के अंदर जो सबसे top आपको दिखाई दे रहा है जहाँ पर email और mobile number लिखा हुआ है और उसके साथ social media के link लेगे हुए है basically इसी part को हम कहते हैं header header के साथ बहुत जरूरी है कि जिस organization की website है वहाँ उसका logo भी होना चाहिए तो आप देख सकते हैं कि नीचे का कुछ हिस्सा भी हमने header में शामिल किया हुआ है header के नीचे हमारे पास है navigation bar यहाँ पर 6 menus आपको दिखाई दे रहे हैं इसको हम कहते है horizontal navigation bar या horizontal menu जिसके अंदर हम different menus provide करते हैं navigation bar हमें help करता है web pages तक पहुँचने में यानि कौन सा web page हमें देखना है वो हम navigation bar की help से देख सकते हैं navigation bar के बाद हमारे पास नीचे एक banner है और उस banner के नीचे हमारे पास main content है इसके बाद हम लोग आते है content section पर content section जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमने तीन column का content लिया हुआ था तो तीन तरीके से content हम लिख सकते हैं किसी web page के अंदर one column content का मतलब है कि आपके पास जितने भी content है जो भी text matter है या जो images है वो आपको एक single column के अंदर ही content section में रखनी है दो column का मतलब है आप content section को दो पार्ट में divide कर रहे हैं उसके अंदर दो column बना रहे हैं और उसमें आप images और content को place कर सकते हैं तीसरा है three column जो कि अभी हमने अपने उधारन में देखा था यहाँ पर हमने अपने contents को तीन पार्ट में divide किया हुआ था तीन column के format में जहां हम menus, images और text को अपनी जरुवत के हिसाब से look and feel के हिसाब से place कर सकते हैं website layout पे आखरी section जो होता है वो है footer मैंने यहाँ पर एक उधारन लिया हुआ है footer का अगर आप इस चितर को देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि इस footer के अंदर हम क्या-क्या information रख सकते हैं पहला है about us जहां हमने थोड़ा सा company के बारे में लिखा हुआ है उसके बाद latest news उसके बाद contact information कई website footer के अंदर google map integration भी करती हैं वो कुछ additional hyperlinks भी provide करनी हैं जो website के बाहर जाने में या किसी और site को access करने में हमारी मदद करते हैं उसके अलावा sign up for newsletter या subscribe करने की जो facility है वो भी बहुत सारी companies footer के माधियम से ही provide करती हैं अगला topic है navigation जो हमें web pages को access करने में किसी user को मदद कर रहा है आपने देखा होगा कि जब हम लोग ने navigation बार अपने सुधारण में देखा था तो यहां पर हमने 6 menu item यूज किये थे menu के अंदर तो navigation आपको मदद कर रहा है कि आप एक page से दूसरे page तक असानी से जा सकें तो हमारे पास कुछ navigation के types होते हैं जो आप website में डाल सकते हैं अलग-अलग website में आपको अलग-अलग type दिखाई देंगे पहला है sidebar static menu sidebar static menu का मतलब होता है इनको vertical menus भी कहते हैं website के left side में या right side में आप menu रख सकते हैं और ये एक के नीचे एक menus होते हैं इसके अंदर आप sub menus भी provide कर सकते हैं इसलिए इसको कहा जाता है sidebar static menu sidebar means कि आप उसको side में place कर रहे है either on the left side या right side में इसके बाद आता है जो आजकल बहुत common menu type है hamburger menu अगर आप आजकल की modern websites देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि लगभग सभी sites में hamburger menu का इस्तिमाल किया जाता है hamburger menu क्या है collapse menu button होता है जिसको हम hamburger button भी कहते है जो generally आपके top left corner पर place होता है अगर आप देखेंगे website के top left corner पर तो आपको तीन लाइन दिखाई देती है अगर आपको तीन लाइन दिखाई दे रहे है menu की जगह है तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ पर hamburger menu use हुआ है जब आप उस button को click करते हैं तो आपके पास एक menu बार या navigation बार खुलके सामने आ जाता है और थोड़ी देर बाद वो बापस hide हो जाता है यह hamburger menu का प्रकार है जो आजकल की सभी modern websites के अंदर इस्तिमाल हो रहा है इसका एक उधारन मैंने दिखाया हुआ है इस website में अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको top left side पर hamburger menu दिखाई देगा अभी इसके अंदर कोई भी menu आपको दिखाई नहीं दे रहे लेकिन जैसे ही आप इस hamburger menu को click करेंगे तो आपके पास options सामने दिखाई देना शुरू हो जाएंगे और थोड़ी देर बाद यह options आपके छिप जाएंगे और बापिस आपके पास सिर्फ एक आइकन रह जाएगा जो की hamburger menu का आइकन होगा तो hamburger menu modern website designing में बहुत ज़्यादा इस्तिमाल हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि hamburger menu हम किस तरह से इस्तिमाल करते हैं तीसरा प्रकार है top navigation bar top navigation bar generally हमारा header के नीचे होता है और इसको हम horizontal navigation bar भी या horizontal menu bar भी कहते हैं इसमें हमारे सारे menu items horizontally एक के साथ एक placed होते हैं और इसके अंदर हम submenus भी provide करते हैं अब हम लोग आते हैं आखरी topic जो की content management system है content management system एक ऐसा tool एक ऐसा software होता है जो एक non-technical person एक non-technical आदमी को अपनी खुद की website बनाने में मदद करता है अगर मुझे किसी भी web programming concept के बारे में नहीं पता है तो मुझे website बनाने के लिए एक content management system की जरूवत होगी तो बिना java script, html, css की जानकारी के मैं अपनी website खुद बना सकता हूँ सामने ता industry में दो content management system बहुत जादा use होते हैं पहला है wordpress और दूसरा है joomla इन दौनों मेंसे किसी भी एक content management system की मदद से आदमी अपनी खुद की website बिना किसी programming knowledge के बना सकता है इस सत्र में हमने देखा कि अगर हम लोग modern web page को develop कर रहे हैं तो कौन कौन सी ऐसी best practices है जो हमें ध्यान में रफनी चाहिए हैं इसमें color scheme से लेके, responsiveness से लेके, white space तक का महतपूर योगदान है इसके बाद हम लोगों ने देखा website को develop करने के लिए कौन कौन से layout होते हैं इसमें तीन layout हमने शामिल किये थे single column, double column और three column इसके बाद हमने विविन प्रकार के navigation और menu bar देखे और content management system किस तरह से एक non-technical आदमी को website बनाने में मदद करता है इसके उपर चर्चा की अगले सत्र में हम लोग server programming के बारे में चर्चा करेंगे धन्यवाद